राधे राधे जैस्री कृष्णा आप सभी को मेरे इस यूट्यूटन प्रहर्दिक स्वागत है अभिनंदन है प्यारे बच्चो आज मैं आपको रिप्रोडक्टिव सिस्टम से समंधित कुछ प्रश्णों को पूछ रही हूं तो आप इनका आप जवाब देंगी है ना पहल लेडी कोशिकाओं से सुक्रासे से या अंडासे से क्या सही अंसर है आपको पता होगा टेस्टस्टिरोन हार्मोन जो है वो पूरुस के सेक्स ऑर्गन्स के द्वारा निकलता है तो कौन सी सटिक उत्तर है उसका जवाब देंगे आप एक तेस्टस्टिरोन हर्मोन का स्रावन होता है वीरिशन से लेडी कोशिकाओं से सुक्रासे से या अंडासे से किससे होता है प्लो जवाब दो इसमें इस तरह का प्रस्प्रन जो है लेडी की को शीकाएं तो व्रिशन और लेडी को शीकाएं व्रिशन में ही शुक्रजनक नलिका होती है इनही सुक्रजनक नलिकाओं के बीच में लेडि की कोशिकाईं उपस्थित होती हैं जिनसे टेस्ट अस्टिरोन हर्मोन होता है ठीक है कहां है यह कंफ्यूजिंग दोन स्टिक उत्तर बिलकुल बैस्ट उतर यहीं तो कंफ्यूज जो आपके है worth Pay pueden bisemen napkin अगर turnaround Professor नहीं होता है आधी की कोशीकाइं फोता है या चोथा कोई और के ओप्सिन होता तो बांख मूद करके आप लेडि की कोशीकाइं करती है इसी प्रकार से अगर लेडी की कोशीकाइं फटाथी और और ऑप्सन होता है व्रिशन सुक्रा से यंडा से तो करेक्ट एंसर आपका व्रिशन होता है ठीक है चलिए नेक्स्ट कुश्ण बेहम आते हैं की शुक्र जनक नली काएं आपस में मिलकार दो या तीन बड़े आकार की अत्यन्त लिप्ती हुई है ना कुंडलित की नलियों की एक सुरिंख़़ा बनाते हैं जिसे हम कहते विशनि एक जबाब देना को । जिसे हम कहते हैं क्या कहते हैं शुक्रासे व्रिशन, अधी व्रिशन या अस्परमेटिक कोर्ड क्या करेक्ट अंसर है क्येशन फिर ध्यान से सुनो सुक्र देनकन लिकाएं आपस में मिलकर दो या तीन बड़े आकार की अत्यनत लिप्टी हुई नलियों की एक सिंखला बनाती हैं जिसे हम कहते हैं सुक्रासय, व्रिशन, अधी व्रिशन या अस्परमेटिक कोर्ड करेक्ट एंसर क्या हमारा अधी व्रिशन एपीडी डाइमिस टेस्टीस आपको पता हिए बाहर की तरफ जो लटकता हुआ दो अंड कोर्ष होता है सुन कहते हैं अस्परमेटिक कोर्ड जिस रसी से व्रिशन लटका हुआ रहता है सुक्रासय आप जानते हैं जहां पर सुक्रान्वों का संग्रह होता है ठीक है नेक्स्ट क्वेशन तीसरा क्वेशन है आपका वो ये सुक्रान्वों का निर्मान होता है शुक्रानवों का निर्मान कैसे होता है यह बताओ अस्परमेटो गुनिया द्वारा, प्रोस्टेट ग्रंथी द्वारा, कूपर की ग्रंथी द्वारा या इन में से कोई नहीं कौन सा सही उत्तर है कौन सा सही उत्तर है सुक्रानगों का निर्मान होता है अस्प्रमेटो गुनिया द्वारा प्रोस्टेट ग्रंथी द्वारा कूपर की ग्रंथी द्वारा या इनमेसी कोई नहीं करेक्ट अंसर है इसका अस्प्रमेटो गोनिया व्रिशन में सुक्र जनक न लिकाएं होती है और परतेग सुक्र जनक न लिकाएं एक महिन आवरन द्वारा धका रहता है इसी आवरन के भीतर जनक को शिकाएं है जर्मिनल एपिथेलियम का एक लेयर रहता है मैंने रिप्रोड ए स्तंब के आकार का पीलर के आकार का है न कको शिकाई होती है और इन में से जो गोला के को शिकाई होती है उसको हीले कहते हैं और उस वास हिस..? उसे सुब्धिन कर निर्मान होता है πैसे मैं समझ भTP हूं कि यह अशलन के लिए है नों सुब्थ्ध है jadi सिक्ट सुक्रानू को के पोशक्तत्व एमंग आउक्सिजन प्रदान करती है सुक्रानू को आगे बढ़ने के लिए है ना मैच्चूर होने के लिए परिपक्व होने के लिए पौशक तत्व जरूरी है, औक्सिजन जरूरी है, तो ये उसको कौन प्रवाइट करवाता है, प्रशनी ये है, सुक्रानों को पोशक तत्व एम औक्सिजन प्रदान करती है, कौन? आपके पास option 4 है, गोपर की ग्रंधिया, दूसरा है लेडी की कोशिकाओं, तीसरा है सर्टोली की कोशिकाओं और 14 में से कोई नहीं सही उत्तर क्या है, सही उत्तर है सर्टोली की कोशिकाओं सर्टोली की कोशिकाओं के द्वारा सुक्रानों को पोशक्तत्व और ऑक्सिजन मिलता है जिससे वे जिवित होते हैं और परिपको होते हैं और अपना जो उनका आकार होता उतना आकार को ग्रहन करते हैं जब तो उनको पोशक्त तो नहीं मिलेगा उनकी आकार ग्रहन नहीं कर पाई हैं next question है आपके पास शुक्रानों को मुत्रमार्ग से बाहर की और निकालने का काम करती हैं कौन है सुक्रवाहिनी तीसरा है अधीव रिशन वाहिनी और चौथा है टेस्ट अस्टिरों हार्मोन कौन सा करेक्ट अंसर है इसमें भी दो है कन्फ्यूजिंग है कौन अधीव रिशन वाहिनी और सुक्रवाहिनी अप्शन में जो बच्चे ध्यान से नहीं पढ़ेंगे न यहां पर कन्फ्यूज हो जाएंगे सुक्रानवों को मुत्र मार्ग से बाहर की और निकालने का काम कौन करती है सुक्रवाहिनी इसको कैसे समझोगे कि अधीव रिशन वाहिनी जैसा कि मैंने बताया यह यह अपेटिडेड्रेड्मी वहध नलिका होती है और यह चोटी और आपस में पुल्एलma होती एक डक्ट का निर्वानु करती है जिसको ही शुक्रवाहिनी हम कहते हैं इस नलिका और इसी नलिका के मार्ध्यम से शुक्रानु मुत्र मार्ग द्वारा बाहर निकलता है है ना तो नेक्स्ट नेरीक हंगे पास तरह नच्ट की नीचे अवस्तित रहता है कुपर की ग्रंथिया प्रोस्टेट ग्रं फी या इन में से कोई नहीं है प्रोस्टेट ग्रंथी और अक्सर आप सुनेंगे पूरुस में प्रोस्टेट ग्रंथी ही कि ज्यादा डिस्टर्ब होता है अगर कोई पूरुस कोई लड़का अन्जाने में सेक्स सटीस्टेश्टन के लिए मास्टर्बेशन करता है बतलब अपने पेनिस को हिलाता है तो प्रोस्टेट ग्रंथी जो है डिस्टर्ब हो जाता है उस उसमें कई अवरोध उत्पन होता है कई परकार के रोग उत्पन हो जाते हैं प्रोस्टेट ग्रंथी है तो मुत्रा से की ठीक नीचे वस्तित रहता है ह कौन सांग प्रोस्टेट ग्रंथी नेक्स्ट क्वेश्चन है आपके पास शुक्रानों के व्रिधी एमंग विकास है तू पोशन रसका स्रावन कौन करता है इसके पहले मैंने प्रस्ट पूछा था दोनों के लेंग्विज में दोनों के भाव में अंतर हैं यहां पर क्या पूछ रही हूं सुक्रानों के व्रिधी एमंग विकास है तू पोशन रसका स्रावन करता हैं पहला आप्सन है प्रोस्टेट ग्रंथी दूसरा है कूपर ग्रंथी तीसरा है देस्टास्टिरोन हार्मन और चोथा है सर्टोली की कुष्चिका हैं करक्रेंसर कौन है इसमें पोशन रसका स्रावन होता है प्रोस्टेट ग्रंथी के द्वारा प्रोस्टेट ग्रंथी के द्वारा शुक्रानों के पोशक तत्यों का स्रावन होता है नेक्स्ट एक प्रश्चन और है वो ये अक्सर एक्जाम में आता है सुक्रानु के किस भाग में क्रोमो जोमस और जीन्स होते हैं क्या आपको पता है इस प्रश्ण को उत्तर में नहीं बताऊंगी पहला प्रस्ण है आपका कि सुक्रानु के किस भाग में क्रोमोजोंस और जीन सुपसीत होता है दूसरा प्रस्ण है आपका इस्तरी प्रज्रन अंग में सुक्रानु कितने दीन तक जीवित रहता है सामान्यता कितने दीन तक जीवित रहता है इस तरी प्रजननंग में शुक्रानू कितने दीन तक जीवित रहता है और तीसरा प्रस्ण है प्रोस्टा ग्लेंडिन्स का स्रावल होता है कहां से ये तीन प्रश्णों का जबाव आप देंगे क्योंकि मैंने इस प्रश्ण को पहले भी बताया हुआ है अगर आपने इस वीडियो को देखा होगा तो आप जरूर इसका उत्तर दे पाएंगी तब तक के लिए इजाज़त दीजिए हमें जाने के लिए फिर मिलते हैं हम अगले वीडियो में अगले बातों के साथ ओके बाए